हेलो एवरीबॉडी, मैं Saurabh Thakur. चलिए स्ट्रेट अवे स्टार्ट करते हैं आज का Rapid Fire Vocab का सेशन। आप में से वो सारे के सारे बच्चे जो चैनल के एविड फॉलोअर होंगे, Rapid Fire Vocab के सारे वीडियोस देख रहे होंगे, नोट्स बना रहे होंगे, ग्रेट, कीप इट अप, ये करते रहिएगा। जो बच्चे फर्स्ट टाइम आए होंगे यहाँ पे, इस सेशन को हम लोग बोलते हैं Rapid Fire Vocab का सेशन। बेसिकली आप जो भी एग्जाम देने वाले हैं उसमें जितने भी वर्ड्स आते हैं अलग अलग एग्जाम्स में, उन सभी को मैंने एक साथ इकट्ठे कर दिया है। और ये जितने भी सेशंस हैं, आपका वो क्या अगर मान लेते एकदम भी अच्छा नहीं होगा, मैं आपको जो बताते जाऊंगा अगर आप वो करते जाएंगे तो मेरा प्रॉमिस है आपको, आपके वो क्या मैं आपको एक सिग्निफिकेंट चेंज दिखेगा, ज़बरदस्त पॉजिटिव डिफरेंस आएगा। चलिए स्ट्रेट अवे स्टार्ट करें फिर हम लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का first word of the day, सबसे पहला वर्ड आज का। देखिए, एक शाहरुख खान साहब की, शाहरुख खान साहब हैं, जूही चावला जी, इनकी एक मूवी आई थी पहले यस बॉस, इसमें एक सॉन्ग भी रहता ना, बस इतना सा ख्वाब है, बस इतना सा ख्वाब है, बस मॉडिकम सा ख्वाब है। मॉडिकम मतलब किसी भी पार्ट, किसी भी चीज़ का बहुत ही छोटा सा हिस्सा, उसको बोलते हैं इंग्लिश में मॉडिकम। कॉम्पिटेटिव एग्जाम का सुपर हिट वर्ड है मॉडिकम। बस इतना सा ख्वाब है, बस मॉडिकम सा ख्वाब है। वैसे आपको एक और बताता हूँ, एक और वर्ड होता है, इसको बोलते हैं आयोटा, आई ओ टी ए। आप में से जो इंजीनियरिंग वाले होंगे या मैथ्स वाले बच्चे होंगे वो ये वर्ड जानते होंगे, आयोटा, आई वाला वर्ड, राइट। एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो ये क्वेश्चन था, small amount, playful behaviour. Playful मतलब बैंटरिंग वगैरह के लिए नहीं, डिसऑनेस्टी या डिसलॉयल्टी के बारे में बात नहीं हो रही है, एवरेज चीज के बारे में बात नहीं हो रही है। Yes, absolutely correct, small amount. Student Dharma का टाइम आ चुका है, कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा, कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा क्या करना है, कैसे करना है, मैं आपको पूरा ब्लूप्रिंट बताऊंगा पढ़ना कैसे आपको, लेकिन उसको फॉलो करना, अगर आप उसको फॉलो करोगे गजब का कर दोगे, राइट। जैसे कि टाइम आ चुका है स्टूडेंट धर्मा का, ये रहा एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस, ये आपको बनाना है, ध्यान रखिएगा। ये मैं उन बच्चों को बोल रहा हूँ जो पहली बार आए हैं, जिनको जो पहले से देखते आ रहे हैं सारे वीडियोस, उनको पता है क्या करना है। कमेंट बॉक्स में इन क्वेश्चंस का आंसर आपको इलेबोरेट करके लिखना है, ध्यान रखिएगा। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करके बनाइएगा। 2008 में पूछा गया था। बेसिकली बिरेट, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम का एक बहुत ही फेमस वर्ड है बिरेट। बिरेट करना, किसी को मॉक करना, डिराइड करना, रिडिक्यूल करना, मजाक उड़ाना, रिप्रीमेंड करना, डांटना, चेस्टाइज करना, क्रिटिसाइज करना, बिलिटल करना, ये सब इसका मीनिंग होता है। बाय द वे मैंने यहाँ पे मीनिंग नहीं पूछा, मैंने मतलब 2008 में जो एग्जाम पूछा गया था तो सिनोनिम नहीं एंटोनिम पूछा है, ध्यान से देखिएगा, मैंने आपको काफी हिंट दे दिया है। आज का सेकंड वर्ड अपन स्टार्ट करते हैं। आज का सेकंड वर्ड जो है, दुनिया में यार बहुत सारे कंटेंटियस इश्यूज हैं आज के टाइम पे। सर मतलब मैं समझा नहीं, देखिए इसको अपन स्टार्ट करते हैं, कहाँ चला गया ये वर्ल्ड मैप से। देखिए जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, आपको ध्यान होगा, तो सेकंड वर्ल्ड वॉर में कौन कौन शामिल थे? एक तरफ से जापान था, फिर दूसरे साइड मतलब जापान, जर्मनी और इटली, ये तीनों के तीनों, पूरे यूरोप ही ऐसा करता हूँ मैं, तो ये तीनों के तीनों एक टीम में थे। और ये जो रीजन था ना, इसको बोलते थे कोरियन पेनिनसुला, जिसको आज नॉर्थ और साउथ कोरिया बोलते हो आप, ठीक है, इसको बोलते थे कोरियन पेनिनसुला। ये बेसिकली जापान का उपनिवेश था, मतलब जापान उस पर रूल करता था। बाद में जापान हार गया, हिदेकी तोजो जापान से जो लीड कर रहे थे, जर्मनी से लीड कर रहे थे एडोल्फ हिटलर, और इटली से मुसोलिनी।
तो हिटलर ने गोली मार लिया, मुसोलिनी को लोगों ने निपटा दिया और जो जापान के युद्धकालीन प्रधानमंत्री उस टाइम थे उनका नाम था हिदेकी तोजो, बाद में उनको फांसी हो गई थी। और ये जितने भी इनके जो उपनिवेश थे, जिन जो इनको गुलाम बना के रखा था जिन टेरिटरीज को, वो रिलीज हो गया और इनको कुछ वक्त तक अलग अलग देशों ने रूल किया। जैसे नॉर्थ एंड साउथ कोरिया को बीच से डिवाइड कर दिया, ऊपर वाले हिस्से पे चला गया नॉर्थ कोरिया जो कम्युनिस्ट हो गया, नीचे आ गया साउथ कोरिया जो कि हो गया डेमोक्रेसी और कैपिटलिस्ट। इनफैक्ट आज के टाइम पे जब पूरी दुनिया कोरोना वायरस से जूझ रही है, दुनिया में अगर कोई देश सबसे सक्सेसफुल इससे लड़ा है तो वह साउथ कोरिया, अगर आप ताइवान को देश नहीं मानेंगे तो। अदरवाइज साउथ कोरिया, ताइवान और जर्मनी भी रिमार्केबल ये लड़ाई लड़ रहा है जब तक कि मैं वीडियो बनाया हूं, अब तक के तो ये हाल है, ठीक है। तो ये नॉर्थ एंड साउथ कोरिया का बाद में वॉर भी हुआ था, फिर वो थोड़ी थोड़ी बहुत जमीन चेंज हुई थी और उसे D D M Z, demilitarised zone, इन लोगों ने एक लाइन खींचा था, उसको बोला था इन लोगों ने डीएमजी। तो इनके अपने अलग बहुत सारे कंटेंटियस इश्यूज चलते रहते हैं नॉर्थ एंड साउथ कोरिया के। इसी तरह से चाइना और ताइवान, चाइना और ताइवान भाई इनके भी भयंकर सारे इश्यूज चलते, एक मिनट, इनके भी बहुत सारे इश्यूज चलते ही रहते हैं। ये आ, चाइना कब बना? चाइना बना था 1949 में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। माओ से तुंग या माओ ज़ेडोंग जो कि चाइना के फादर है, फादर ऑफ चाइना बोलते हैं ना, जैसे कि हमारे यहाँ पे गांधी जी को बोलते हैं, वहाँ पे लोग माओ को बोलते हैं। तो माओ ने हमला किया, उस टाइम पे के एम टी क्यूमिनटांग का शासन था, और के एम टी का राजा कौन था? के एम टी का वो था चियांग काई शेक। वो यहाँ से गोल्ड लेके, सेंट्रल बैंक से गोल्ड लेके भागा और जिस टापू पे भागा उसका नाम पड़ा ताइवान। इसलिए ताइवान में के एम टी ने रूल किया ईयर 2000 तक के बाद में डेमोक्रेसी बनी है। अब ताइवान को चाइना तो बोलता है कि भाई याद रखना ताइवान, हम लोग किसी भी दिन आएंगे और पूरा ताइवान ले लेंगे। तो ये चाइना का मानना है कि ताइवान कोई देश वेश नहीं है। आज के टाइम पे यूएन के हिसाब से ऑफिशियली 195 कंट्रीज हैं, वेरी सॉरी टू से, लेकिन उसमें से ताइवान एक देश नहीं है। ध्यान रखिएगा इस बात को। ताइवान बेचारा जहां पर भी इन्वेस्ट करता है, ताइवान की जो प्रधानमंत्री साहिबा है, आयरन लेडी, एक गजब का will power है भाई उनमें, इंगवेन साहिबा जो I N G इंगवेन, जब मैं बना रहा हूँ वीडियो तब तो इंगवेन है, तो कोई और आ जाए तो बाद में अलग बात है, जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो शायद उसका कोई और आ जाए। इंगवेन साहिबा पूरी दुनिया का भ्रमण करती है इस चीज़ के लिए कि कोई, कोई और देश उनको देश माने। ध्यान रखिएगा, एक आपको एक अच्छा टॉपिक देता हूँ पढ़ने के लिए। ताइवान दुनिया में जहां पर भी पैसा इन्वेस्ट करता है, चाइना वहां पे पहुंच जाता है। चाइना बोलता है कि भाई, जैसे कि मान लेते हैं वो स्पेशली वो गरीब कंट्रीज में अगर मैं इन्वेस्ट करता है, अफ्रीकन कंट्रीज में, सेंट्रल अमेरिका कुछ कंट्रीज में, तो वहाँ पे चाइना पहुंचता है, फिर बोलता है हाँ भाई क्या हो गया, ताइवान को तुम लोग देश मान रहे हो कि हम लोग को? तो लोग बोलते हैं सर आप भी देश हैं सर, लेकिन ताइवान भी तो है ना। चुपचाप बताओ, वन एक ही चाइना हो सकता है, या तो ये या फिर ये। अब सोच लो तुम कौन सी भाषा समझोगे, लात घुसे मारे कि पैसे से समझोगे? तो अगर लात घुसे की भाषा तो चाइना उस भाषा में समझाता है, और पैसे तो पूरा उसको खरीद ही लेता है। अगर चाइना ताइवान ने इन्वेस्ट किया दो मिलियन का, वो लोग बोलते हैं ये दस बिलियन डॉलर। इस तरह से किसी देश के आ, किसी देश में इतना इन्वेस्ट कर देना, ये कहलाता है chequebook diplomacy. Chequebook diplomacy, dollar diplomacy, इस टॉपिक को जरूर पढ़िएगा, बेहतरीन टॉपिक है टॉपिक। मैं टाइम आने पे इसे बात करूंगा।
तो ऐसे ही इनके बीच में भी इनके अपने कंटेंटियस इश्यूज हैं, लेकिन इस बात से कोई डिनाई नहीं कर सकता जिस तरह से ताइवान लड़ा है कोरोना वायरस डिजीज से बिना किसी के सपोर्ट के। डब्ल्यू एच ओ का भी कोई सपोर्ट नहीं, इनफैक्ट इस बार तो डब्ल्यू एच ओ ने इनको ऑब्जर्वर में भी नहीं रखा कोविड में, तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात है, राइट। और जो ये चाइना से इतना पास है, इसलिए आप देखेंगे तो ताइवान में इस तरह के आपको प्रोटेस्ट होते हुए दिखेंगे कि यार खुद भी आराम से जियो यार चाइना। चाइना का ऑफिशियल नेम क्या है? चाइना को ऑफिशियली बोलते हैं पीआरसी। पीआरसी मतलब होता है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, और ताइवान का ऑफिशियल नाम याद रखिएगा, दोनों वर्ड्स को मैं बोल रहा हूँ, आरसी, रिपब्लिक ऑफ चाइना। ध्यान रखिएगा ना, पीआरसी अलग देश है और ताइवान अगर आप देश मान रहे हैं तो एक अलग है। वैसे ताइवान को इंडिपेंडेंट टेरिटरी बोलते हैं, आज तक तो यही बोलते हैं जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो ऐसे आपको ताइवान में प्रोटेस्ट होते हुए बहुत मिलेंगे कि चाइना को यार तुम भी यार आराम से जियो और हमको भी जीने दो, क्यों हमारे नाक में दम करके रखे हुए हो। तो ताइवान, फिर ऐसे केस बनता हांगकांग का, मकाऊ का। हांगकांग और मकाऊ कहलाते हैं चाइना के special administrative regions, S A R. इसकी कहानी कभी और सुनाऊंगा आपको, ठीक है। इस तरह से और एवरग्रीन जो प्रोटेस्ट चलता रहता है वो इंडिया और पाकिस्तान का, वो तो चल ही रहा है, राइट। पाकिस्तान के साथ अब क्या ही बोला है, पाकिस्तान एक रोग नेशन है, खत्म है वो, ठीक है। उसके बारे में कभी और बात करेंगे पर, ठीक है। पाकिस्तान में वैसे most of the dirty secrets of Pakistani politics जो है वो पाकिस्तानी आर्मी ही चलाती है, तो अपन कभी और बात करेंगे उसके बारे में। तो इस तरह से बहुत सारे कंटेंटियस इश्यूज है, भगवान करे इस तरह के कंटेंटियस इश्यूज सॉल्व हो जाए। ये देखिए इन सर ने बहुत बेहतरीन, ये इन्होंने, इसमें बीच के बाजू में इस तरह से पूरा रेत से उन्होंने बनाया, बहुत बेहतरीन, बुलेट कांट ब्रिंग पीस, ठीक है। वैसे अब तो हम लोगों ने सार्स, इंडिया ने सार्स वगैरह को नहीं मानते इंडिया सार्स को, मतलब आपने देखा होगा तो जो मीटिंग वगैरह थी उसको कैंसिल हो गई थी, ठीक है। तो कुल मिला के मेरे कहने का मतलब इस तरह के बहुत सारे विवादास्पद इशूज़ हैं। और फिर एक एवरग्रीन इशू, सॉरी यार ये पूरा इमेज आया नहीं किसी कारण से, हाँ एवरग्रीन इशू तो चल ही रहा है। ट्रंप साहब यूनाइटेड स्टेट्स के राष्ट्रपति, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो है, नवंबर 2020 में चुनाव है। मेरे ख्याल से बहुत मुश्किल होगा ट्रंप साहब को जीतना, क्योंकि जिन बिंदुओं पर ट्रंप साहब चुनाव लड़ रहे थे वो सब खत्म हो चुके हैं। ट्रंप साहब ने बोला कि देखो मैं वो राष्ट्रपति हूँ जो ग्रोथ लेके आया, कोरोना वायरस ने निपटा दिया ग्रोथ को, मैं वो इंसान हूँ जिसने स्टॉक मार्केट को चढ़ाया। देखो यार स्टॉक मार्केट 2008 की क्राइसिस के बाद पूरी दुनिया में जो सेंट्रल बैंक है वो पंप के कारण चढ़ा था, लेकिन अपने को क्या मतलब लोगों को क्या करना है यार, उसी से चल रहा है ना स्टॉक मार्केट पूरी दुनिया का, ठीक है, स्टॉक मार्केट भी खत्म उसका ग्रोथ। देखो मैं वो हूँ जो नौकरी लेके आया यूएस में, काय की नौकरी, 23 मिलियन लोगों ने अभी 23 मिलियन लोग अनएम्प्लॉयड हो चुके हैं, आपको पता है यूएस में ये बहुत भयंकर नंबर है जो अनएम्प्लॉयमेंट है लोगों का। तो ये 3 पॉइंट पे ट्रंप साहब चुनाव लड़ने वाले थे, तो तीनों पॉइंट नल एंड वॉइड हो गए। मेरे ख्याल से ट्रंप साहब के पास पॉइंट नहीं बचे हैं, देखते हैं जो भी होता है, अगर जीत गए तो मिराकुलस विक्ट्री होगी मेरे हिसाब से तो। तो इनका और ये जो बच्चे टाइप का दिख रहा है ये लड़का भाई किम जोंग उन है इसका नाम, नॉर्थ कोरिया के जो है लीडर। तो इनका ट्रंप साहब का चलते ही रहता है, ये बोलते हैं मैं मिसाइल मार दूंगा, ये बोलते हैं कैसे मार दोगे, तो ये सब इशू चलते ही रहता है। ये भी है कंटेंटियस इशूज। तो इस तरह के विवादास्पद जो इश्यूज होते हैं उनको बोलते हैं कंटेंटियस इश्यूज। मेरे ख्याल से मैंने आपको काफी सारे एग्जाम्पल भी दे दिए and this much is fine.
ये रहा इसके ऑप्शन जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। सेटिस्फाइड कहाँ से रिलेटेड है यार? Without any planning, without any planning, competitive, causing arguments, contentious issues. एक बहुत अच्छा फ्रेज आपको देता हूँ, bone of contention. This has always been a bone of contention. विवाद की वजह को बोलते हैं बोन ऑफ कंटेंशन। समय आ चुका स्टूडेंट धर्मा का, ये रहा एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन। देखते हैं आप लोग क्या करते हैं, वीडियो को पॉज करके बेहतरीन तरीके से बनाइएगा। इस क्वेश्चन को ऑड वन आउट पूछा गया था 2008 में। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगर आप इंग्लिश मूवीज के शौकीन हैं तो आप ये वर्ड देखेंगे लेटेंट, या अगर आप हिंदुइज्म के से रिलेटेड किताब अगर पढ़ते हैं तो हनुमान जी, हम सबके अंदर एक हनुमान, हम बोलते हैं ना, हम सबके अंदर एक हनुमान जी को भी अपनी शक्तियों का एहसास तब होता है, बोलते हैं ना कि मैं सूरज खाऊंगा तो सूरज को खाने के लिए उठते हैं। तो उसी तरह से हम सबके अंदर एक हनुमान है, बस ये होता है कि लेटेंट पोटेंशियल कब वो पता चलता है उसके बारे में। तो लेटेंट एक अच्छा वर्ड है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आंसर है, आंसर तो आपको ढूंढना है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं, आज का तीसरा वर्ड है, चलिए इसको भी देख लेते हैं। अ, कंगना रनौत जी आई थी इसमें आपकी अदालत में, और ये बहुत ही अच्छा एपिसोड था। थोड़ा शायद जब आप वीडियो शायद देखें तो शायद पुराना हो जाए, और बहुत भयंकर भयंकर उन्होंने स्टेटमेंट बोला था। कंगना रनौत जी बहुत ही बेहतरीन लगती है मुझे, इनकी वो मूवीज़ है ना क्वीन वगैरह, और कुछ कुछ मूवीज़ में बहुत बेहतरीन एक्टिंग है, बहुत बेहतरीन अभिनय भी करती हैं और बहुत एकदम वोकल हैं, अपने जो बोल जो फील करते हैं बोल देती हैं। इसके बाद उन्होंने बहुत सारे नेपोटिज्म वगैरह भी बोला था, करण जौहर साहब को भी लपेट दिया था उन्होंने, तो इन्होंने एक से एक स्टेटमेंट दिया था। एक इंग्लिश में बहुत अच्छा वर्ड होता है, उसको बोलते हैं डिक्राई, मतलब डिसअप्रूवल को बोलते हैं डिक्राई, ये रहा। तो मैंने इसी इवेंट के लिए, इसी इंसिडेंट के लिए रखा था, तो एकदम जो दिल में आया उसको बड़ा बड़ बोल दिया, उसके लिए एक वर्ड है डिक्राई। तो कंगना रनौत जी के लिए वर्ड रखते हैं, मस्त वर्ड है। सैडनेस, हर जगह सैडनेस की जरूरत नहीं, रेफर, डिले, ये सब इसका आंसर नहीं है। टाइम आ चुका स्टूडेंट धर्मा का, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था 2008 में, देखिएगा वीडियो पॉज करके बनाइएगा। और यहाँ पे ये रहा क्वेश्चन हनी, और इससे रिलेटेड क्या क्या पूछा गया था देखिएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको बहुत एफर्ट लगेगा इस क्वेश्चन में। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो क्या आपसे किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। आपका स्टूडेंट धर्मा का पार्ट है, ध्यान रखिएगा, बना के कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है, तब मजा आएगा। एक बार जैसे मैं बोल रहा हूँ, आप हर एक चीज़ को करके देखो, फिर आप मुझको बोलना इंप्रूव नहीं होगा, तो <coughs> मैं तो आपको बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट वो क्या इंप्रूव होगी आपकी। फोर्थ वर्ड आज का, फोर्थ वर्ड कौन सा है? मैन विल बी मैन। ऐसे इंपीरियल ब्लू का ऐड आता ना, कितना बेहतरीन ऐड है, हम सब ने अनुभव किया होगा ये, और मुझको तो ऐसा लगता है सही भी है ये। आप देखिए यार, ये लेडी होती है दीपिका पाटनी ही रहती है शायद, ये दिशा पाटनी, दीपिका नहीं, क्या नाम है, दिशा पाटनी। तो ऐसे ये दोनों मोटलू लोग रहते हैं जो पेट अंदर खींच लेते हैं। फिर ऐसा मैन विल बी मैन, इसका एक नया ऐड भी आया था मैन विल बी मैन का। ये एक लेडी आती है बीच की सीट के लिए, इनको शिफ्ट करवा देती है कि आइल सीट चाहिए करके, फिर अपने दादाजी को बिठाती है, तो ये लोग एकदम <laughs> इनका मुंह उतर जाता है। तो ऐसे मैन विल बी मैन, तो मैंने एक वर्ड रखा है मेंडेशियस मैन। ये देखिएगा, मेंडेशियस और मियांडर दोनों चलेगा। मेंडेशियस मतलब जिनको झूठ बोलना पसंद है उनको बोलते हैं मेंडेशियस। मैं तो वैसे भी मैन वाले चीज़ के लिए नेगेटिव वर्ड्स ही रखता हूँ, सूट भी करता और मजा भी आता है। मियांडर जानते हैं किसके लिए होता है? मियांडर ना ऐसा नदी जो इस तरह से जाती है ना उसको, ये जो ऐसे कर्व्स बनते हैं ना, इसको बोलते हैं मिएंडर। यार लड़के जैसे होते हैं, आप खुद सोचो ना, आप लड़के हो ना, स्कूल कॉलेज की तैयारी कर रहे हो आप लोग, जहाँ मन किया वहाँ निकल गए, एमलेसली भटकना, उसको बोलते हैं मिएंडरिंग। स्ट्रोल करना, स्ट्रोल भी बोलते हैं इंग्लिश में, स्ट्रोल। आप इंग्लिश मूवीज में देखोगे, 300 मूवी में देखोगे, वो लोग बोलते हैं we are going for a stroll, तो 300 जो सोल्जर्स निकल के जाते हैं। मिएंडर, मेंडेशियस, जिनको झूठ बोलना पसंद है, मेंडेशियस जो, जो झूठ बोलना पसंद है, विराशियस जिनको सच बोलना पसंद है। ध्यान रखना इस वर्ड को ना, टाइम आने पे दोबारा पूछूँगा। मिएंडर, ये देखो एकदम वो भटकती आत्मा, कोई इनका सिर पैर नहीं, कहीं भी निकल गए ऐसे। तो यार अपन वैसे ही ना, लड़के से सब ऐसे रहते ही हैं यार, है ना। स्पीकिंग अनक्लियरली नहीं, ऐसा नहीं, long for sit in motion, ये सब नहीं, भटकना, स्ट्रोल, वॉन्डर, ड्रिफ्टर, नोमैड, खाना बदोश, ये सबको बोलते हैं। स्टूडेंट धर्मा का टाइम आ चुका, देखिए मैं आपको सब क्वेश्चन पूछ लेता हूँ जो पूछा गया था, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है यार 2010 में, इसको जरूर पढ़ना। एक छोटा सा ग्रामर का यूसेज का क्वेश्चन है, बट मेरे हिसाब से एक रिमार्केबल क्वेश्चन है, जरूर बनाइएगा। मैं टाइम आने पे इन सारे क्वेश्चंस को भी डिस्कस करूंगा, चिंता मत करना आप, लेकिन आप बनाना जरूर, जब बनाओगे तो आप सीखोगे। हमको ना यार अपने स्किल को अपग्रेड करना है, तब एग्जाम में अपन फोड़ेंगे। मैंने आपको पहले ही बोला है, मीडियोक्रिटी को चेंज मत करना। मैं, मैं आपको मीडियोकर बनाने के लिए पढ़ाने नहीं आऊँ, हमको ना टॉप एकदम जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट है ना, उसमें उसके बारे में सोचना है। मेरे को बेस्ट कैसे बनना है, I want to be the best version of myself, but there is no glory in chasing mediocrity. ठीक है, चलो फिफ्थ, फिफ्थ वर्ड पे आते हैं। फिफ्थ वर्ड अक्षय कुमार साहब, यार मुझे तो जबरदस्त लगता है, कितना इनका रेंज है एक्टिंग का यार, सीरियस रोल भी कर देते हैं, एक्टिंग कॉमेडी भी करते हैं, और जैसे टॉम क्रूज टाइप का एक्शन, टॉम क्रूज जैसे लगता है मेरे को, तो वैसे लगता है इंडियन टॉम क्रूज ये, वैसे एक्शन भी कर देंगे, इतने फिट है 50 प्लस ईयर्स के, गजब के यार। अगर आइडियल बनाना है किसी को तो ऐसे लोग होने चाहिए इनके ऐसे धोनी साहब जैसे ये लोग। तो हम लोगों ने अक्षय कुमार साहब जो आज एकदम पीक पे होंगे, मेरे ख्याल इंडियन सिनेमा में बहुत सारे बड़े बड़े एक्टर्स हैं, अब ये भी अपने पीक पे है, तो हमने बोला एपोजी पे अक्षय, याद भी रहेगा ऐसे, एपोजी पे अक्षय। एपोजी मतलब होता है पीक, पीक बोल दीजिए, peak, pinnacle, apex, acme, summit, zenith, सारे के सारे सिनोनिम में आएंगे। एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया था, ये अक्षय कुमार साहब ये हो गए, एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो ये पूछा गया था एपोजी। वैसे टेक्निकली मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये रही पृथ्वी, मतलब ये रही पृथ्वी और ये रहा चांद, तो चांद यहाँ पे है और यहाँ पे पृथ्वी के चक्कर लगा रहा है। जब चांद पृथ्वी से सबसे अधिक दूर होता है उसको बोलते हैं एपोजी, और सबसे क्लोज में होता है उसको बोलते हैं पेरिजी। ठीक है, इसलिए इसको ना peak, pinnacle, acme, zenith, summit, ये सब इसके सिनोनिम में आ जाएंगे। ठीक है, ये हाईएस्ट पॉइंट है, तो कितना क्लियर दिया हुआ है। ठीक है, शॉर्ट सेइंग तो मुहावरे लोकोक्तियों को बोलते हैं, इंग्लिश में उसको एक्सियम्स बोलते हैं। ठीक है, एक्सट्रीम लॉन्गिंग नहीं, सब बकवास ऑप्शन है। ये रहा आंसर। टाइम आ चुका है स्टूडेंट धर्मा का। ये रहा जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था, देखते हैं, वीडियो को पॉज कीजिएगा। 2010 का क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। वन सेकेंड, एक छोटा सा ग्रामेटिकल पॉइंट उठा के मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है, मतलब बनाया तो मैंने नहीं है, 2010 के एग्जाम के पेपर से उठाया मैंने क्वेश्चन, बट मुझे बहुत बेहतरीन लगता है क्वेश्चन। ठीक है, बना के देखिएगा। सिक्स्थ वर्ड में आते हैं आज के, आधा हम लोगों ने वर्ड डिस्कस कर लिया, 5 वर्ड्स, बाकी के 5 वर्ड्स में आते हैं।
सचिन तेंदुलकर साहब यार एकदम इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, लेजेंड। तो जैसे हम लोगों ने अक्षय कुमार साहब के लिए एक वर्ड रखा एपोजी, उसी तरह से सचिन तेंदुलकर साहब के लिए भी रख देते ना। सचिन तेंदुलकर साहब जैसा मतलब एक तो इतने बड़े क्रिकेटर और इस, इनका इतना code of conduct Sachin Tendulkar साहब हो गए, राहुल द्रविड़ साहब हो गए, सौरव गांगुली हो गए, ये इनका क्या नाम है, वीवीएस लक्ष्मण हो गए, कितने लेजेंड। गावस्कर, कपिल देव साहब, गावस्कर साहब, ये सब तो नेक्स्ट लेवल लेजेंड ना, वो लोग पिछले जनरेशन के। अभी जो मतलब मैं, मैंने जिनको खेलते देखा मैं उनका बता रहा हूँ। सचिन तेंदुलकर साहब सारे दुनिया के सारे रिकॉर्ड्स रिकॉर्ड सब बना दिया इन्होंने। तो हम लोगों ने ऐसा बोला समिट पे सचिन, जैसे हम लोगों ने बोला ना एपोजी पे अक्षय, वैसे याद रहेगा सर। लेकिन समिट और एपोजी सेम होता है ना? हाँ सेम होता है, याद रखने के लिए राइम करता है ना, एस सचिन एस समिट ऐसा, ठीक है। तो आप इसके समिट के लिए आप peak, pinnacle, apex, zenith, apogee, ये सारे के सारे सिनोनिम्स ले सकते हो, ठीक है। तो ये देखो ना हाईएस्ट पॉइंट, तो दोनों क्वेश्चन सिमिलर ही है। अवार्ड, इंसल्ट, अवार्ड, तो यार सचिन साहब को कौन सा अवार्ड नहीं मिला होगा भाई। टाइम आ चुका है स्टूडेंट धर्मा का, एग्जाम में वो क्वेश्चन उठा लेते हैं। वीडियो को पॉज कीजिएगा, एक बहुत बेहतरीन प्रोवर्ब से मैंने क्वेश्चन पूछा है, जरूर बना के देखिएगा। आप देख सकते हैं कि मैं आपके लिए ना बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के क्वेश्चंस मैंने रखा हुआ है, जरूर बना के देखना, सीखने को बहुत कुछ मिलेगा इन सभी में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड पे आते हैं, सेवन्थ वर्ड आज का जो है, देखिए आज का जो सेवन्थ वर्ड है वन सेकेंड धोनी साहब के ऊपर। धोनी साहब का कामनेस मुझे यार रिमार्केबल लगता है, मतलब अगर किसी को कुछ मतलब सीखना चाहिए तो धोनी साहब के कामनेस से सीखना चाहिए कि कोई इंसान इतना कुछ अचीव करके भी इतना प्रेशर सिचुएशन में इतना काम कैसे हो सकता है। जितना हम काम होते हैं, पता है आप सोचो आप गुस्सा कब आता है, किसको आता है, अक्सर जो आता है जब हमारे, जब सिचुएशन हमारे कंट्रोल से बाहर हो जाती है। जितने बार हम लोग गुस्साते हैं ना यार, उतने बार हम लोग, हमारा ब्रेन, हम मतलब एक सिग्नल जाता है ब्रेन में कि चीज़ें मेरे कंट्रोल से बाहर है और पैनिक जनरेट होता है वहाँ पे। लेकिन जितने बार आप काम कंपोज है, अंदर कितना कुछ भी चल रहा है, जब काम कंपोज होते हैं ना, कम से कम आप एज ए लीडर तो वो सिग्नल ट्रांसमिट करते हो कि चीज़ें मेरे कंट्रोल में है and will take care of this. और ये सब चीज़ें ना धोनी साहब जैसे लीडर लोगों से सीखनी चाहिए, ब्रिलियंट, अनबिलीवेबल। तो हम लोगों ने धोनी साहब के लिए एक वर्ड रखा इम्पर्वियस धोनी। ये वर्ड मैंने पहले भी लिया हुआ है, लेकिन ये बहुत अच्छा वर्ड है, इसलिए मैंने सोचा कि दो तीन वर्ड्स और, इम्पर्वियस, इम्प्रेग्नेबल, ये वर्ड भी रखिएगा, इम्पेनिट्रेबल एंड सैंगफ्रॉ, चार वर्ड्स हो गए। चारों के चारों वर्ड्स डबल स्टार के वर्ड्स है, हायर लेवल ऑफ डिफिकल्टी के ध्यान रखिएगा। फिर से इम्पर्वियस, इम्प्रेग्नेबल, तुरंत चेक करो, I M P R E G N A B L, impregnable, impenetrable. Sir ये सब आप धोनी साहब के लिए क्यों रख रहे हैं? क्योंकि इतने कूल काम कंपोज्ड है ना कि इम्पर्वियस वर्ड का मतलब होता है कोई भी उस शांति को भंग ना कर सके, तो उसको बोलते हैं impervious, impenetrable, impregnable, impenetrable, sang froid, एकदम शांत, ठीक है। तो ये धोनी साहब के लिए हमारे वर्ड हो गया और ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये रहा, जो एकदम शांत, एकदम कोई इतना दुनिया में कुछ भी होता रहे, शेमलेस, अरे कहाँ क्या गंदा मीनिंग हो गया, स्लो मूविंग नहीं, मोमेंटरी मतलब होता है क्षणिक, जैसे आ, कोई चीज़ बहुत ही थोड़े एक क्षण भर के लिए, ट्रांजिएंट उसको बोलते हैं ना, सील्ड, सील्ड मतलब एकदम काम, कंपोज, कलेक्टेड, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। टाइम आ चुका स्टूडेंट धर्मा का। देखिए जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था 2010 का मैंने क्वेश्चन लिया है, फिर से एक और क्वेश्चन लिया मैंने प्रोवर्ब का, जरूर पढ़ना और इस क्वेश्चन को बनाना, बहुत मजा आएगा आपको इसमें, ठीक है।
क्वेश्चन आखिरी के तीन वर्ड्स पे आते हैं, eighth word of the day. Virat Kohli साहब यार मॉडर्न जीनियस है, जीनियस से कुछ भी कम वर्ड इनके लिए नहीं बोल सकते, इज मॉडर्न जीनियस। विराट कोहली साहब से सीखने लायक जो वर्ड है वो है impossible is nothing, absolutely nothing. ये इंसान जो है फील्ड में हंड्रेड परसेंट है, टू हंड्रेड परसेंट देते हैं। विराट कोहली साहब का एग्रेशन वो सब देख के ना मजा आता है कि आदमी को गिव अप नहीं करना चाहिए, आखिरी तक लड़ते रहेंगे, गजब नेक्स्ट लेवल है। इस अकेले व्यक्ति ने पूरा इंडियन क्रिकेट टीम का बेंचमार्क उठा दिया, एकदम मस्त लगा, इनको देख के मजा आ जाता ना एकदम। तो विराट कोहली साहब के लिए हम लोगों ने ये बोला कि अनडाउटेबली, इनकॉन्ट्रोवर्टेबली, मतलब बिना किसी संदेह के, बिना किसी डाउट के, he is the modern legend. He is the legend तो अभी ऑलरेडी बन ही चुके हैं यार। He is the modern, modern cricketing fraternity में probably is the best batsman. हो सकता है कि भगवान करे ऑल टाइम ग्रेट में बहुत ही बेहतरीन लगेगा। जैसे डॉन ब्रैडमैन साहब गिनते हैं, सचिन तेंदुलकर, लारा, लारा साहब का भी एलिगेंस अब देखे कि नहीं उनको खेलते हुए, नहीं देखे होंगे अगर आप तो बहुत यंग होंगे तो उनका वीडियो देखिएगा। मतलब मैं जब स्कूल को था मैं लारा को देखता था, मैं इतना एलिगेंस नहीं देखा था किसी को खेलते हुए यार, एक से एक फास्ट बॉलर, वो इंसान हेलमेट लगाया, अंदर गॉगल्स कर रहे हैं, बेहतरीन लगता था देख के, ठीक है। तो इनकॉन्ट्रोवर्टेबली का मतलब होता है बिना किसी संदेह के, तो अनक्लियर, अनडिस्प्यूटेबली, बिना किसी संदेह के, इररिफ्यूटेबली, मैंने जानबूझ के एक वर्ड रखा हुआ है इररिफ्यूटेबली, इसके बाद तो विराट कोहली साहब के लिए इनकॉन्ट्रोवर्टेबली, कॉन्ट्रो, कॉन्ट्रा, कोई अगर मेरे से कोई पुराने गेम्स खेलना पसंद करता होगा तो गेम आता था कॉन्ट्रा, उसमें ऐसे फाइट करते थे, बहुत इनिशियल गेम है, मारियो वारियो के टाइम का गेम है। तो कॉन्ट्रा जहां पर भी आता है लड़ाई झगड़े को लेके आता है, ध्यान रखना, डिस्प्यूट को लेके आता है, बिना किसी संदेह के, इन लगा दिए ना तो बिना किसी कंट्रोवर्सी के, कॉन्ट्रा, कॉन्ट्रो, कंट्रोवर्सी, बिना किसी संदेह के, बिना किसी डाउट के, Virat Kohli is probably the best batsman of at least the modern time. Exam का क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए स्टूडेंट धर्मा का टाइम आ चुका है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था। एक क्वेश्चन मैंने और ईडियम, ईडियम मतलब वो ईडियम्स, फ्रेजेस, प्रोवर्ब्स, लोकोक्तियां इसको बोलते हैं हम लोग, 2010 का देख सकते हैं आप, लाइन से मैंने तीन इस तरह के क्वेश्चन लिए, जरूर बनाइएगा, बड़े सवाल है। आखिरी के दो वर्ड्स पे आते हैं, वन, वन सेकंड एक बार विराट कोहली साहब पे एक वर्ड ले लेते हैं, इनकॉन्ट्रोवर्टेबली लिए, इररिफ्यूटेबली को भी ले लेते हैं। इररिफ्यूटेबली मतलब बिना किसी डाउट के विराट कोहली साहब is the best batsman right now, the best batsman है ही पूरी दुनिया। केन विलियमसन और जो रूट सब बढ़िया प्लेयर है भाई, लेकिन ये नेक्स्ट लेवल है, मेरे को उनसे तो बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगता है। केन विलियमसन साहब को सभी पसंद करते हैं, मैं भी करता हूँ, बट ये तो नेक्स्ट लेवल लगता है। तो सर मैं ये, अ, इनकॉन्ट्रोवर्टेबल सिनोनिम ले सकता हूँ क्या? सही है ना, दोनों सेम होता है। ये देखो एग्जाम में पूछा गया था, इररिफ्यूटेबली बिना किसी संदेह के, बिना किसी डाउट के, undoubtedly he is the best batsman. Strange, blocked, certainly, most certainly this guy is the best batsman. Right, time आ चुका स्टूडेंट धर्मा का, ये रहा एग्जाम का क्वेश्चन जो आया हुआ था। वीडियो को पॉज कीजिएगा, एक और मैंने वर्ड लिया ईडियम के लिए, तो कितने सारे फ्रेजेस और ईडियम हो गया, आपको अंदाजा हो गया होगा कि मेरा एक्सपेक्टेशन आप लोगों से बहुत हाई है। और मैं आपको फिर से बोलता हूँ, मीडियोक्रिटी नहीं सोचना, आपने को एब्सोल्यूट बेस्ट सोचना है, फोड़ देना, मार्जिन वार्जिन पे नहीं फोड़ना है, नेल करना एग्जाम को सीधा। जब हम लोग उस लेवल पे सोचेंगे, उस तरह से सोचेंगे ना, इधर इंस्पिरेशन और डेस्पिरेशन, या तो आदमी इतना इंस्पायर हो जाए कि ये बनना है, या तो इतना डेस्परेट हो कि मैं ऐसे नहीं जी सकता, तभी चेंज आता है, उसके बिना कोई चेंज नहीं आता आदमी के जीवन में, ठीक है। तो बेहतरीन तरीके से मेरे साथ पढ़िएगा।
मैंने आपको बताया कि मैं ब्लूप्रिंट आपको बताऊंगा कि ये फॉलो करना है, लेकिन फॉलो करना है आपको, तब मजा आएगा। चलिए आज का लास्ट वर्ड ले लेते हैं, टेंथ वर्ड। अरे टेंथ वर्ड हम लोग ले लेते हैं, ये शायद आ नहीं रहा, कोई बात नहीं। ये बॉलीवुड के एक से एक विलन्स हो गए, तो विलन्स लव टू विलीफाई, ये वर्ड मैंने पहले लिया था लेकिन आपको ऐसे थोड़ा सा फनी सेंस में लिया है, क्वेश्चन को दिखा दूंगा आपको मैं। Villains love to vilify, vilify का मतलब होता है वही किसी के बारे में मजाक, मतलब खराब बोलना, मजाक उड़ाना, मलाइन करना, उसकी इमेज को खराब करना, ये सब होता है। तो सर राइम भी करेगा तो अच्छा लगेगा आपको, स्पीक इल ऑफ, किसी के बारे में खराब बोलना, ठीक है। लास्ट आप देख लेते हैं, स्टूडेंट धर्मा का पार्ट आ चुका है, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन ये रहा, इस फ्रेज को जरूर पढ़िएगा और ये क्वेश्चन आया था 2010 में, जरूर बनाइएगा, कमेंट बॉक्स में आपको बहुत मजा आएगा। तो ये था हमारा आज का रैपिड फायर का सेशन। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हर एक वर्ड क्लियर हो गया। मैं फिर से आपसे बोलता हूँ कि जो जो चीज़ें मैं आपको कराने, मैं करा रहा हूँ ना, ये आप करते जाइएगा, बढ़िया से एक रजिस्टर बनाइएगा, सारे के सारे वर्ड्स को लिखिएगा और इसके अलावा जो जो मैं आपको असाइनमेंट दूंगा साथ में करते जाइएगा। तो ये था हमारा आज का डिस्कशन सेशन। मैं Saurabh Thakur आप लोगों से विदा लेता हूँ। Next time next rapid fire फिर से मिलेंगे। Bye bye everybody, take care.